Yes, so very very good morning student. आज हम न्यू चैप्टर रिवीजन, जैसे मैंने कहा था डेली मैं न्यू चैप्टर रिवीजन में लेके आऊँगा, तो आज बोनस शेयर रिवीजन करेंगे और साथ के साथ पूरा खत्म भी कर लेंगे। देखो प्रेफरेंस शेयर वाला चैप्टर किया था ना आपने, वो थोड़ा लेंदी था मैं कहूँगा, क्योंकि दो दिन लग गए। बोनस शेयर आपका हार्डली आधे घंटे पौने घंटे का चैप्टर, इससे बड़ा चैप्टर नहीं, लेकिन आपको समझना पड़ेगा। और यही सेम बोनस शेयर मैं लॉ में भी कराऊँगा। आपके एजीएम का पूरा चैप्टर मैंने कल खत्म कर दिया है, आज आपका शेयर कैपिटल पूरा चैप्टर खत्म हो जाएगा जो बच्चे लॉ पढ़ रहे हैं, और बस एक यूनिट रह जाएगा फिर आपका जिसमें दो चैप्टर है, वो मैं कल परसों तक मैं खत्म कर पाऊँगा उसको। चलिए सर, बोनस इशू समझिएगा, इतना आसान चैप्टर है ना। Bonus issue, sir what is the bonus issue, होता क्या है? बोनस इशू का मतलब होता है हमारा कि हमें फ्री का शेयर देना। फ्री शेयर का मतलब हमें शेयर्स को दे देना और उनसे पैसे नहीं लेना। अगर आपके पास दो शेयर है तो मैंने कहा चल यार एक शेयर और तेरे को देते हैं हम एक्स्ट्रा, उसे क्या कहेंगे हम, बोनस। उसके बदले आपसे कोई चार्ज नहीं किया जाएगा। तो सर बोनस जो है ना, ये दो तरीके से फ्री के शेयर आपको दिया जा सकता है, दो तरीके से। आपको वो तरीका समझना है। सर दो तरीके कौन-कौन से हो सकते हैं? नंबर वन, मे बी पॉसिबल है, इसको ऐसे कर लेते हैं क्योंकि मुझे स्पेस यहाँ नेक्स्ट स्लाइड तो है नहीं हमारे पास। और भाई बहुत बच्चे पढ़ नहीं रहे, पढ़ने लग जाओ मैं कह रहा हूं। और इसका यूनिट नंबर जो सिक्स है, कुछ बच्चे कह रहे हैं कल खत्म हो जाएगा वो, मैंने सारे नोट्स प्रिपेयर कर लिए, बस आधे एक घंटे में खत्म ही हो जाना है वो यूनिट सिक्स। तो वो हेल्दी रखना, बीस नंबर का है, वो आधे एक घंटे में खत्म होना, बीस नंबर के टॉपिक्स को बहुत बड़ी बात है एक तरीके से देखा जाए तो। तो इसके अंदर क्या है कि हम पार्टली पेड अप, एक तो ऐसे कर सकते हैं, पार्टली पेड अप शेयर को फुल्ली पेड अप बनाना, टू फुल्ली पेड अप। यानी सर बोनस इशू जब हम करेंगे ना, तो एक आपका पार्टली पेड अप शेयर होता है, उसको हम क्या बनाने वाले हैं सर, फुल्ली पेड अप बना देंगे। दूसरा, existing share holder, existing share holder को फ्री शेयर देना इन रेशो में, जैसे एक को मैंने एक दे दिया, जिसके पास दस शेयर है उसको दो दे दिया, काइंड ऑफ इस तरीके से। तो सर आप फ्री का जब दोगे शेयर, तो कहीं ना कहीं फ्री का शेयर देने के लिए कंपनी को कुछ फंड यूज करना पड़ेगा। जैसे मैं कोई चीज मान लेता हूं मेरे पास पैसा पड़ा है, अगर मैं चैरिटी दे रहा हूं तो कहीं ना कहीं से तो पैसे मैं चैरिटी दे रहा हूं ना, चाहे मेरे पास कहीं एफडी पड़ा हो, चाहे मेरे पास एक्स्ट्रा पैसा पड़ा हो, तभी तो चैरिटी दूंगा। तो कंपनी के पास कुछ सोर्स होना चाहिए। यानी सर बोनस शेयर देने के लिए पहला आप सिक्योरिटी प्रीमियम यूज कर सकते हो, दूसरा सीआरआर कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व, जो आपने प्रेफरेंस शेयर के अंदर सीआरआर बनाया था उसका इस्तेमाल, सीआरआर सिर्फ एक ही जगह इस्तेमाल हो सकता है, दैट इज बोनस इशू, और कहीं इस्तेमाल नहीं हो सकता। नंबर थ्री, आप फ्री रिजर्व कर सकते हो। जब मैं फ्री रिजर्व बोलता हूं ना तो सब कुछ आ जाता है, जनरल रिजर्व, वन रिजर्व, जिसको आप फ्रीली यूज कर सकते हो। तो इन पैसे का इस्तेमाल करके आप बोनस शेयर दे सकते हो। दो ही टॉपिक है, तीसरा कोई टॉपिक नहीं है। ये चैप्टर जो है आपका मर्ज होके आएगा सर। सर आप रिवीजन, यस यस, ये चैप्टर जो है वो मर्ज होके आएगा। सर किसमें मर्ज होके आने वाला है ये चैप्टर? ये चैप्टर मर्ज होके आपका आएगा प्रेफरेंस शेयर के साथ। पूरा क्वेश्चन प्रेफरेंस शेयर का रहेगा, लास्ट में बोल देगा कंपनी ऑल्सो बोनस इशू। तो जितना प्रेफरेंस शेयर आपने सीखा है वो तो रहेगा ही, उसमें दो एंट्री और ऐड हो जाएगी बस। सर इसका एग्जाम्पल, जैसे कि मैं हर बार कहता हूं मैं अपना एग्जाम्पल ले लेता हूं क्योंकि इस बोर्ड पे मुझे क्वेश्चन दिखाना पॉसिबल नहीं है, तो मैं अपने ही एग्जाम्पल लिख लेता हूं यहाँ पे, ठीक है। मैंने कहा कि हमारा इक्विटी शेयर कैपिटल है, इक्विटी शेयर कैपिटल है ten thousand at the rate ten each, ten thousand equity share है at the rate ten each, paid up eight per share. ये क्वेश्चंस में आपको गिवन है और ये चीजें आपको कहाँ गिवन मिल सकती है सर? ये चीजें आपको बैलेंस शीट के अंदर देखने को मिल सकता है, है ना। बैलेंस शीट में आपने देखा होगा कितना पेड अप है, ब्रैकेट में करके डालते हैं। कंपनी, अब जो क्वेश्चन एडजस्टमेंट में होगा, company decided make fully paid up by way of bonus issue, यानी कंपनी ने बोला कि भैया जो 10 वाले शेयर होल्डर्स ने 8 रुपए ही लिए थे, तो हम ये मान के चल रहे थे कि फ्यूचर में कभी ना कभी मंगवाएँगे, लेकिन साहब दो फ्यूचर में हम नहीं मंगवाए, म-, पैसे तो नहीं मंगवा रहे, हम उसको बोनस शेयर्स के माध्यम में, बोनस के माध्यम में उसको हम उनका फुल्ली पेड अप बोलूँगा मैं शेयर होल्डर तेरे पास 8 ही दिए थे, क्या मैं तेरे को 10 रुपए की तेरे को सर्टिफिकेट दे रहा हूँ। यानी कंपनी को बोनस देना पड़ेगा। कितने बोनस देने पड़ेंगे सर? 2 रुपए, क्योंकि 8 तो दे चुका है, 2 ही तो देंगे, इनटू में 10,000, यानी कंपनी को 20,000 का बोनस देना होगा। इस सवाल में मैं अजम्पशन ले रहा हूं कि मेरे पास जनरल रिजर्व है, तो पहली एंट्री, या फिर मैं लिख ही देता हूं यहाँ पे, हमारे पास जनरल रिजर्व 10,000, सिक्योरिटी प्रीमियम 5,000, कैपिटल रिजर्व 6,000, ठीक है। अब बोनस इशू के लिए हमें कितने फंड की इंतजाम करनी है सर? दैट इज 20,000। कितने फंड का इंत-, इंतजाम करना है? 20,000 का। अब 20,000 रुपए का इंतजाम करना है तो सबसे पहले मैं इन पैसे को, ये पैसा कहाँ मिलेगा आपको बताओ? बैलेंस शीट के अंदर होगा, और बैलेंस शीट के कहाँ पे? लाइबिलिटी में। तो मैं जब इसको यूज करूँगा तो डेबिट करना पड़ेगा। क्या एंट्री करूँगा? जनरल रिजर्व अकाउंट डेबिट। कितना पैसा ले सकते हैं और प्रायोरिटी किसको देना है मैं उसके हिसाब से। सबसे पहले आप सीआरआर को प्रायोरिटी देना, सीआरआर, क्योंकि सीआरआर कहीं यूज ही नहीं हो सकता। सीआरआर अकाउंट डेबिट कितने का? 6,000। सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट डेबिट, फिर इसको प्रायोरिटी देना, कितने? 5,000। 11 हो गए। अब जनरल रिजर्व बाकी से ले लो, जनरल रिजर्व अकाउंट डेबिट कितने लेंगे हम? 1,000। समझ में आया? और टू बोनस इशू कितने हो गए टोटल? 20,000। बीइंग होगा कि जो मैंने यहाँ सेंटेंस लिखा है ना कि फुल्ली पेड अप या bonus issue to partly paid up shares, हमने किसको दे दिया? Being bonus issue partly paid up share. पहली एंट्री आपको समझ में आया यहाँ तक। इसकी अगली एंट्री हम शेयर फाइनल कॉल मंगवा लेते हैं। शेयर फाइनल कॉल और टू इक्विटी शेयर कैपिटल, है ना, final call to equity share capital कितने सर? 20,000। अगली एंट्री कर देंगे हम बोनस शेयर जो यहाँ क्रेडिट किया था टू शेयर फाइनल कॉल, बस टू शेयर final कॉल, खत्म जी खत्म। ठीक है, समझ में आया सीक्वेंस? पहले आपकी मर्जी है, कोई भी एंट्री आगे पीछे कर सकते हो। मैंने सबसे पहले बोनस शेयर का पैसा अरेंज करा, फिर उसके बाद फाइनल कॉल का पैसा मंगवा लिया कि भाई ले आओ, और फिर मैंने बोनस शेयर से जो बैंक में पैसा आना था उसे किससे कैंसिल आउट कर दिया मैंने, बोनस के नाम। समझे बात आप? तो यहाँ पे ये क्या, इसका बीइंग क्या होगा, फाइनल कॉल अमाउंट ड्यू। इसका बीइंग क्या होगा, bonus share issued. ठीक है ना, क्लियर है? तो ये हमारा पहला टॉपिक। अब जरूरी नहीं है बोनस सिर्फ इक्विटी को दिया जाए, प्रेफरेंस शेयर को भी बोला जा सकता है कि जो preference share partly paid up है उसको by way of bonus fully paid up बना दो। तो हमें एक मतलब थोड़ी ना, बस हमारा तो शेयर की जगह पे प्रेफरेंस शेयर, ठीक है, जैसे किया था। पहला टॉपिक हमारा हो जाता है खत्म। और ये सारे बहुत छोटा सा टॉपिक है जो कि किसी क्वेश्चंस के बीच में घुस जाता है ये, है ना। पूरा क्वेश्चन मेरा पहले जैसा ही रहेगा, जैसे मैं क्वेश्चन लिखूं कि टेन परसेंट प्रेफरेंस शेयर कैपिटल दस हजार है at the rate ten each paid up eight only company decided redeem all preference share. Company ने डिसाइड किया ऑल प्रेफरेंस शेयर को रिडीम कर लें and make fully paid up by way of bonus. हालाँकि प्रोविजन हमें अलाउड नहीं करता ये, लेकिन कई बार क्वेश्चन एग्जामिनर ऐसा दे सकता है ट्रिकी टाइप का। तो जो दो रुपए इसके नहीं आए ना, उसको किससे कंसिडर कर दोगे आप, बोनस से, ठीक है। या फिर आपको एक इक्विटी दे देगा, इक्विटी को बोलेगा भाई बोनस में करके दिखाओ। क्लियर? अब इससे भी आसान ये वाला है। एग्जाम्पल देखिए, मैंने कहा कि मेरे पास इक्विटी शेयर कैपिटल है, ये बैलेंस शीट में देखने को मिलेगा दस हजार एट द रेट टेन ईच, और हमारे पास सारा रिजर्व यही रख रहा हूं मैं, ठीक है, रिजर्व यही रख रहा हूं।
Company issue bonus, company ने बोनस इशू किया, रिजर्व यही ले लेता हूं मैं, सी आर आर मान लेता हूं, बदल देता हूं, चलो दस हजार, जनरल रिजर्व बीस हजार, सिक्योरिटी प्रीमियम अस्सी हजार। Company issue bonus two share for every ten share. इसका मतलब है आपके पास अगर दस शेयर है तो आपको दो शेयर फ्री में मिल जाएगा, ठीक है। अगर दस शेयर है तो आपको पहले नंबर ऑफ शेयर्स निकालना पड़ेगा इसके कि सर कितने नंबर बोनस में देंगे, तो सर टोटल शेयर कितने थे डिवाइडेड बाय टेन और मल्टीप्लाई बाय टू। इसका मतलब सिंपल सी बात है, दस के बदले दो मिलेंगे तो आपके पास जो शेयर मिलने वाला है वो दो हजार, समझे। इसी को ऐसा भी कह सकता था one share for every share, तो उस केस में क्या हो जाता वन डिवाइडेड बाय वन। ये भी कह सकता है two share for every one share. अगर मैं कहता टू शेयर फॉर एवरी, अगर मैं कहता वन शेयर तो क्या करते बताओ, तो टू डिवाइडेड बाय वन, यानी आपको दो शेयर मिलेंगे हर शेयर के बदले, मतलब तो आपके शेयर डबल हो रहे हैं ना, तो बीस हजार हो जाता, ठीक है। कई बार ये रेशियो में भी दे देता है, जैसे वन इज टू वन में बोनस डिक्लेयर किया गया, तो वन इज टू वन का मतलब क्या होगा, वन इज टू वन का मतलब होगा हर एक शेयर के बदले एक शेयर, यानी अगर आपके पास दस हजार शेयर है तो आपके पास ऑटोमेटिक कितने हो जाने, बीस हजार। तो हमें ये नहीं जानना है कि होने कितने हैं, हमें ये देखना है कि भैया बोनस कितना है। जैसे मेरे यहाँ पे बोनस कितना, दो हजार, और दो हजार रुपए के लिए आपको फंड की कितनी रिक्वायरमेंट होगी, क्योंकि आप फ्री में शेयर दोगे दो हजार, तो दो हजार इंटू में दस का एक शेयर है, तो इट मीन्स आपको रिक्वायरमेंट फंड जो है वो कितने का होने वाला है, बीस हजार। अब बीस हजार आप इनसे यूज करोगे, क्या करोगे sir, C R R account debit कितने, दस हजार। उसके बाद दूसरे नंबर पे सिक्योरिटी प्रीमियम से पैसा ले लेते और टू बोनस इश्यू।
being reserve and surplus मैं लिख देता हूं, amount transfer to bonus issue. अगली एंट्री क्या करेंगे सर, अब शेयर दे दो इसको, तो अगली एंट्री क्या करेंगे शेयर देने की, अगर मैं यहां करूं तो bonus issue to equity share capital, खत्म। कितने, बीस हजार, बीइंग bonus share issue, ठीक है। बस इसमें दो ही एंट्री, तीसरा कुछ भी नहीं है। तो अगर मैं बोनस शेयर की बात करूं ना तो इससे ऊपर नहीं है बोनस शेयर में कुछ आपका। बोनस शेयर सिर्फ मात्र इस दो कॉन्सेप्ट को लेके बना है, इसलिए मैं हर स्टडी प्लान में कहता हूं कि बोनस शेयर मत छोड़िए, मत छोड़िए। मेरे हिसाब से मैं घड़ी देख रहा हूं और अगर मैं यहाँ पे टाइमिंग भी देखूं, अगर मुझे दिखे टाइम, पता नहीं कितना टाइम हो गया, हाँ दिखता तो है, एक मिनट रुको, छब्बीस मिनट लगे मात्र, छब्बीस मिनट। और आपके टेन ईयर में जितने मैंने बोनस शेयर के सवाल डाले हैं, इनफ टू इनफ है, इससे ऊपर करने की कोई जरूरत नहीं है। कितने सवाल डाले हुए हैं मैंने, और इसके साथ बैलेंस शीट भी बनाने का डाला हुआ है। तो बैलेंस शीट में क्या करोगे, जब नए बैलेंस शीट पे जाओगे तो नए बैलेंस शीट में कितने इक्विटी शेयर होंगे बताओ सोच के, बीस, दस तो पुराने ही थे, दो और आगे कौन से वाले, बोनस वाले, तो बैलेंस शीट में कितने शेयर हो जाएंगे, बारह हजार शेयर हो जाएंगे, ठीक है। वहां पे कितने शेयर हो जाएंगे आपके, बारह हजार। तो यहाँ पे अगर हम आपकी बात करें तो क्वेश्चन मैंने काफी सारे डाले हुए हैं, आप चार क्वेश्चन हैं और चारों क्वेश्चंस आप कर लीजिए, आपका ये चैप्टर खत्म हो जाता है। और चारों क्वेश्चन जब आप करने बैठेंगे तो आपको हार्डली से हार्डली दस मिनट से ज्यादा, मतलब दस मिनट कह रहा हूं, एक घंटे से ज्यादा नहीं लगेगा, फटाफट फटाफट खत्म। और ये चैप्टर बिल्कुल अलग नहीं आएगा, ये अटैच होके आएगा किसके साथ, प्रेफरेंस शेयर के साथ, ठीक है। अब इसके बाद जो हम रिवीजन में उठाएंगे तो कोई भी एक चैप्टर बायबैक ले लेंगे रिवीजन में, या देखते हैं डेली क्लास ले रहा हूं, जो मेरा मन करेगा, आपको रिवीजन से मतलब है, एक से आधे घंटे एक घंटे में एक चैप्टर आपका अगर पूरा रिवाइज हो जाता है तो अच्छी बात है इसके लिए। या फिर शेयर कैपिटल का एक क्वेश्चन पूरा हम रिवाइज कर लेंगे, या फिर हम डिबेंचर का कन्वर्जन वाला पार्ट या अदर पार्ट को भी रिवाइज कर लेंगे, क्या एक्चुअल में है क्या। नहीं तो मेरा तो मन कर रहा है रिकंस्ट्रक्शन रिवाइज करा दो, पूरा का पूरा हो जाएगा उसके अंदर। लेकिन मेन चीज है ना कि रिकंस्ट्रक्शन के अंदर जो लिखा हुआ लैंग्वेज होता है वो आना चाहिए, ठीक है। मेरा मन कर रहा है एक सवाल और मैं आपको दूं और ये आपका होमवर्क में रहेगा। क्या वैसे तो टेन ईयर का ही सवाल है, टेन ईयर में होगा इस टाइप का सवाल कि मेरा Ten percent preference share capital rupees एक लाख का है, इक्विटी शेयर कैपिटल पांच हजार at the rate ten each है, ठीक है। ध्यान देना, मैं क्वेश्चन थोड़ा सा ट्रिकी बनाऊंगा। साथ के साथ eight rupees eight paid up है। जनरल रिजर्व में, जनरल रिजर्व में हमारे पास पांच हजार है, सिक्योरिटी प्रीमियम में हमारे पास दस हजार है। जनरल रिजर्व में कितने हैं? पांच हजार और सिक्योरिटी प्रीमियम में दस। कंपनी सोल्ड इन्वेस्टमेंट हजार या दस हजार वाले का जिसका बुक वैल्यू था बारह हजार, इसका मतलब बारह हजार का सामान आपने कितने का बेच दिया? दस हजार का बेच दिया। मैं सारा का सारा प्रेफरेंस शेयर भी इसके अंदर मैं क्लब करने जा रहा हूं, ठीक है ना। और बारह हजार शेयर हो गया हमारे पास, शेयर था, शेयर था, ठीक है। Company redeem preference share capital and make partly paid up to fully paid up by way of bonus and also and also one share for every 10 share bonus issue. ये मैंने पूरा एक प्रेफरेंस शेयर और भी चीजें मैं डाल सकता था इसमें, नीचे स्पेस नहीं है, दिखेगा नहीं बच्चों को। ये मान लेते हैं कि बीस share holder could not be traced, बीस प्रेफरेंस शेयर है जो कि ट्रेस्ड नहीं हुए, और बैलेंस रिक्वायरमेंट, मैं ये बात लिखना भूल गया कि बैलेंस नीडेड फ्रेश इशू, इक्विटी शेयर का, ठीक है। जो बैलेंस जरूरत पड़ेगा उसके लिए हम फ्रेश इशू कर दूंगा। ये क्वेश्चन मैं ही कर देता हूँ, दस मिनट में हो जाएगा। आप एक बार इसको नोट कर लीजिए या इमेज क्लिक कर लीजिए, इमेज क्लिक कर लीजिए। अभी फटाफट से ये वीडियो अपलोड हो जाएगा तो आप कर लीजिएगा इसको, इमेज क्लिक कर लो आप इसको, ताकि मैं इसका सोल्यूशन यहाँ कर दूं। अब इसमें दोनों बातें आ गई, ठीक है। मैं यहां से मिटा देता हूं इसको। इसमें दोनों बातें आ गई। आप क्लासेस को ना लैपटॉप पे भी देख सकते हो, और मैं हर बच्चों को कहूंगा डाउट के लिए ना, बच्चे परेशान होते हैं तो डाउट के लिए आपको जो नंबर गिवन है कंटेंट में और डेली स्टडी प्लान वगैरह डालता रहता हूं जो मैं, उनको जरूर व्यू करना करिए। कुछ बच्चों को पता ही नहीं होता, बोला सर हम हमें तो पता ही नहीं है। तो प्लीज कंटेंट को जरूर चेक करें, स्टडी प्लान को चेक करें कि कौन से गाइडेंस जो आपको चाहिए होता है वो सारी चीजें इसके अंदर प्रॉपर गिवन है। आप सारे फोल्डर्स को देखिए, कोई एक्स्ट्रा नहीं डाला हुआ मैं। चलिए आपके सामने क्वेश्चन है। सबसे पहले हमें प्रेफरेंस शेयर कितने रिडीम करने हैं साहब? एक लाख रुपए का। तो प्रेफरेंस शेयर के लिए, प्रेफरेंस शेयर होल्डर के लिए हमें कितने का पैसे का इंतजाम करना है सर? एक लाख का। अब एक लाख में हमारे पास जनरल रिजर्व कितने का है सर? जनरल रिजर्व पांच हजार का है। क्या सिक्योरिटी प्रीमियम का इसका रिडीम करने के लिए यूज हो सकता है? नहीं हो सकता। अब सर हमारा यहाँ पे लॉस भी तो हो गया ना, वो भी तो घटा, वो भी तो चला जाएगा जो हमने इन्वेस्टमेंट बेचा कितने का, तो यानी it means ये तो हमारे पास कितना है तीन हजार, और आपको जरूरत कितने का है? एक लाख का है। मैं थोड़ा रिजर्व बढ़ा देता हूँ, इसको पचास हजार कर देता हूँ, ठीक है। मेरे पास कितने हैं? फोर्टी एट थाउजेंड, ठीक है, और मुझे जरूरत है एक लाख का। तो सिंपल सी बात है कि भैया अगर एक लाख की जरूरत है, उसमें से फोर्टी एट थाउजेंड आपका जीआर यूज हो जाना है, तो सर फ्रेश इशू कितना करना होगा? सर सिंपल सी बात है फिफ्टी टू। सर कैसे निकाल लिया आपने फिफ्टी टू? भैया एक लाख में से अगर आपके पास फोर्टी एट सीआरआर है, बाकी फिफ्टी टू है ना। इसके बाद देखा जाए कंटिन्यू में तो फिफ्टी टू सीआरआर हमें फ्रेश इशू करना है। अब जनरल एंट्री करते जाते हैं। सबसे पहले इन्वेस्टमेंट भेज दो आप, bank account debit to Profit and loss account debit और टू इन्वेस्टमेंट, पहले मैंने इन्वेस्टमेंट भेजी, ठीक है। आप कोई भी एंट्री पहले कर सकते हो, मैंने पहले इसको भेज दिया। सर कितने का बिका था वो? दस का, और दो का नुकसान और बारह का, पहली एंट्री। इसके बाद आप क्या करिए, फ्रेश इशू कर दीजिए। फ्रेश इशू में क्या करते हैं, bank account debit to share application. Although मैं यहाँ पे सवाल में ये भी कह सकता था जो फ्रेश इशू रिमेनिंग करोगे उसे दस परसेंट के प्रीमियम पे कर दो, तो आप क्या कर देते, बैंक टू शेयर एप्लीकेशन में दस परसेंट प्रीमियम करके लेते। तो मैं फिफ्टी टू ले रहा हूँ, इसके अंदर दस परसेंट प्रीमियम करके लेते हैं, है ना। इसके बाद देखा जाए अगली एंट्री क्या करेंगे हम, share application to equity share capital. इसमें ही शेयर फॉरफीचर भी डाल देते हैं कई बार एग्जामिनर, ठीक है। ये हो गया। अब प्रेफरेंस शेयर को रिडीम करने के लिए हमने फ्रेश इशू कर दिया। अब सीआरआर बना लो सर, सीआरआर बना लेते हैं तो सीआरआर तो हम जनरल रिजर्व से ही बना सकते हैं। तो जनरल रिजर्व टू सीआरआर, जो कि हम कितना लिख सकते हैं, सिर्फ और सिर्फ अड़तालीस। यहां तक समझ में आ रही है आपको बात, ठीक है। अब प्रेफरेंस शेयर होल्डर को बुला लेते हैं। सर प्रेफरेंस शेयर कैपिटल एक लाख और टू प्रेफरेंस शेयर होल्डर एक लाख। अगर मैं इस क्वेश्चन में ऐड ऑन कर दूं कि सौ दस या सौ share holder could not be trace, तो बैंक से जब पेमेंट करने जाएंगे तो सौ शेयर होल्डर को क्या कर देंगे हम, माइनस कर देंगे, बस बैंक पेमेंट करते टाइम पे। बाकी मैंने हालांकि मैंने लिखा नहीं, यहां तक समझ में आ गया। अब प्रेफरेंस शेयर होल्डर को पेमेंट कर दो sir, preference share holder to bank कितने रुपए पेमेंट कर दिया आपने सर, एक लाख, है कि नहीं। पिछली क्लास और ये वाली क्लास दोनों मर्ज हो चुकी है अब, और आज के दोनों कॉन्सेप्ट आ चुके हैं यहाँ पे, ठीक है। अब पार्टली पेड अप को भी बोनस शेयर करना है हमें, फुल्ली पेड अप करना है, पार्टली पेड अप जो था उसको भी करना है बोनस शेयर, और नए बोनस इशू भी करना है। तो पहले मैं पार्टली पेड अप को बोनस इशू से कर दूं, तो पार्टली पेड अप को बोनस इशू के लिए सिक्योरिटी प्रीमियम का तो यूज हो सकता है। सर यहाँ पे आठ रुपए पेड अप था, पांच हजार शेयर था, तो नाउ हमें अगर बोनस इशू के लिए पैसे के इंतजाम करना है पार्टली पेड अप के लिए, तो सर दो रुपए इंटू में पांच हजार कितने का इंतजाम करना है, दस हजार का। क्या हमारे पास दस हजार पड़ा हुआ है? बिल्कुल, हमारे पास सिक्योरिटी प्रीमियम में कितना पैसा पड़ा हुआ था, दस हजार है, ये यूज कर लेते हैं यहाँ पे। तो मैं करूंगा security premium account debit to bonus.
अब इसके बाद फाइनल कॉल मांग लो, share final call to equity share capital. इसके बाद आप बोनस इशू कर दो, bonus issue share final call के बाद bonus issue to final call कितने हो गए टेन के। अब क्या करो, फाइनली बोनस इशू भी कर दो, वो वाले दूसरा फुल्ली पेड अप वाला। लेकिन यहाँ एक ट्विस्ट भी आ जाता है सर, बोनस इशू हमारे पास पहले से शेयर तो थे कितने, पाँच हजार, फ्रेश इशू भी मैंने कितने कर दिए, बावन सौ, ये फ्रेश है। तो अब बोनस शेयर सिर्फ पाँच वालों को दे या दोनों को मिला के दे? क्वेश्चन आ गया ना ये वाला कि बोनस देना किसको है, तो सवाल बताएगा आपको कि bonus issue including the fresh issue या फिर bonus issue only old share existing share, या फिर सवाल जैसे मैंने बताया कुछ नहीं बताया हुआ। ऐसे सिचुएशन में आप नोट देके कि हमने बोनस इशू किया है वो टोटल पे कर दिया है, तो हम यहाँ पे टोटल दस हजार दो सौ शेयर के अकॉर्डिंग बोनस शेयर कैलकुलेट करें, ठीक है। अगर बोलता कि एक डेट भी दे देगा कि हमने जो फ्रेश इशू किया है वो दस को किया है, दस अप्रैल को, और बोनस इशू किया है मैंने आठ अप्रैल को, तो आप खुद दिमाग लगाओ, अगर फ्रेश इशू दस को हो रहा है, बोनस आठ को हो रहा है, तो फ्रेश इशू वाले को बोनस तो मिल ही नहीं सकता। तो इस तरीके से आपको देगा वो। तो अब यहाँ पे नंबर अगर मैं फाइंड करूँ तो सर नंबर कैसे होगा, दस दो सौ मैंने कहा एक शेयर मिलेगा हर दस को, तो यहाँ पे आ गया दस एक हजार बीस। एक हजार बीस का हमें पैसे का इंतजाम करना है, है ना। तो सी आर आर में देखोगे तो बहुत सारा पैसा पड़ा हुआ है। एक हजार बीस का फंड की बात करें तो कितना हो जाएगा, इंटू में दस कर देंगे, दैट इज हमारा हो जाएगा दस हजार दो सौ की जरूरत है। लेकिन सर ऑलरेडी सी आर आर में कितना पैसा है, अड़तालीस हजार। तो पहले सी आर आर को इस्तेमाल करेंगे, तो मैं इसी सी आर आर को इस्तेमाल कर लूँगा। ऐसा नहीं कि सर ये तो यहाँ यूज हो गया, नहीं, ये क्रिएट हुआ तो आपके लिए तो है ये। ये दस हजार दो सौ और टू बोनस इशू दस हजार दो सौ, ठीक है। इसके बाद अगली एंट्री क्या होगी, बोनस इशू टू, बताइए, इक्विटी शेयर कैपिटल बीइंग मैंने नहीं लिखा। आप जब एंट्री को, जब इस सवाल को बच्चे सबसे बड़ी ब-, गलती क्या करते हैं, क्वेश्चन देखा और फिर आंसर को देख लिया, वो डर जाता है।
सर यार इतनी सारी एंट्री 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, इतने तो शेयर एप्लीकेशन वाले में भी नहीं, और इसके साथ एक दो एंट्री और एड ऑन हो सकता है इसके अंदर, ठीक है ना। तो इतनी सारी एंट्री है यार, उसका सिक्योरिटी प्रीमियम राइट ऑफ वाली भी एंट्री ऐड हो सकता है क्योंकि मैंने सिक्योरिटी प्रीमियम, उसके बाद कैलकुलेशन भी आ रहा है सर, ये तो मुश्किल चैप्टर है, छोड़ दो। लेकिन आप सच्चाई देखोगे, स्टेप बाय स्टेप फॉलो करोगे तो बोनस इशू में है ही क्या। आपने देखा मैंने 22 से 23 मिनट में बोनस इशू खत्म किया। प्रेफरेंस शेयर मैंने 2 क्लासेस के अंदर खत्म किया था। यहाँ पे मिनिमम नंबर ऑफ शेयर्स वाला भी मैं डाल सकता था कि मिनिमम नंबर फ्रेश इशू करो, जो इक्वेशन मेथड है वो किया। उसके करने के बाद आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो। हाँ, जब ये एंट्री मैं चाहता, ये वाली एंट्री तो मैं सबसे लास्ट में कर सकता था। किसी एंट्री को आगे पीछे करिए कोई फर्क नहीं पड़ता। कहीं एग्जाम में सोचो अरे यार मैंने सीआरआर तो बनाया नहीं और मैं आगे बढ़ गया, फिर इसे काटने लग गए, फिर दोबारा करने लग गए, भाई भूल गया यहाँ सीआरआर बनाने, कोई बात नहीं मैं यहाँ बना दूँगा सीआरआर, सारी एंट्री एक ही डेट को चेक कर लो एग्जामिनर अपना, ठीक है ना। तो इसका भी ध्यान रखना है क्योंकि मैं करते करते मैं कई मैं ये भूल गया था, ये एंट्री मुझे यहाँ कर देना चाहिए था फ्री वाले, लेकिन मेरे को भूल गया, तो मैंने सोचा यार कोई बात नहीं, क्योंकि ये सभी एक ही डेट पे होती है तो एक डेट पे आगे पीछे एंट्री कर सकते हो। लेकिन आप सिस्टमेटिक लेके चलना, जैसे जैसे क्वेश्चन है वैसे वैसे करते जाना। इसके अंदर मैं ये भी बोल सकता था मिनिमम बैलेंस छोड़ना है, मैं इसके अंदर ये भी बोल सकता था कि आपको फंड अरेंज करने के लिए लोन ले लेना है बैंक से। तो कुछ चीजें 2-3 एंट्री और जुड़ सकती है। तो ये क्वेश्चंस अगर आप कर लेते हो और 10 ईयर के क्वेश्चंस कर लेते हो तो उससे बाहर पेपर में क्वेश्चन ही नहीं आना। और मेरा मानना है इन दोनों क्वेश्चंस को मिला के 10 मार्क्स का आपका क्वेश्चंस बनाया जाएगा, क्योंकि आपका यूनिट 1 कितने का है, 15 का, और यूनिट 2 है 25 का, यूनिट 3 20 20 20 ऐसे बनाया हुआ है, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया, क्लियर है? बच्चे कह रहे हैं वॉल्यूम नहीं आ रही है sir, debit and credit equal नहीं है। किसका बात कर रहे हो रूपन? डेबिट क्रेडिट किसका इक्वल नहीं है? 10 और 2 12 12 12 12, और तो कुछ है ही नहीं जहां पे मैंने लिखा नहीं। और इसकी बैलेंस शीट बनाने आ जाए तो बैलेंस शीट में नए शेयर कितने जाएंगे, 10 200 ये और 1000, तो 11,220, ठीक है। अब बैलेंस शीट में सीआरआर कितना जाएगा भाई, सीआरआर 48 था जिसमें से इस्तेमाल कितना हो गया 10 200, तो बाकी जो बच गया वो सीआरआर में चला जाएगा, बाकी जो बच गया कहाँ चला जाएगा सर, सीआरआर के अंदर चला जाएगा। तो यहां तक क्लियर है, वो देखिए ठीक है। तो बैलेंस शीट जब बनाने को बोला जाए, जनरल रिजर्व में क्या होगा सर, जनरल रिजर्व कुछ बचेगा ही नहीं। क्या बैलेंस शीट में इन्वेस्टमेंट होगा, इन्वेस्टमेंट भी नहीं होगा, है ना, ठीक है। तो सर ये पूरा पूरा सर मिटा दिया आपने पहले वाले में, अच्छा रह गया होगा, मैंने ध्यान नहीं दिया।
अच्छा। हम्म। अच्छा अच्छा, चलो वो मैच नहीं हो रहा था तो आपको समझ में आ गया कि मैच नहीं है, वो कर लीजिएगा आप करेक्ट, ठीक है। ये वीडियो अभी थोड़ी देर में अपलोड हो जाएगी। इसी तरीके से मैं कल भी रिवीजन क्लास 9 बजे ही रख रहा हूँ। रिवीजन क्लास में कल हो सकता है मैं रिकंस्ट्रक्शन, मेरा टारगेट ये है कि बड़े-बड़े चैप्टर पासिंग वाले जल्दी से हो जाए रिवीजन क्लास। और आज आपको शेयर कैपिटल चैप्टर 20 नंबर का आएगा आपका कंपनी लॉ के अंदर, मैं वो पूरा कराने की आज कोशिश करूँगा मैं, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। और कंटेंट जरूर ध्यान से देखिए, जो मैं कंटेंट के अंदर वीडियो डाल रहा हूँ, स्टडी प्लान डाल रहा हूँ, नोट्स डाल रहा हूँ, जो आपके कंटेंट है उसको जरूर देखा करिए, आप भूल जाते हैं आप देखना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास।